गुड मॉर्निंग चिल्रेन आज हम लोग चैप्टर नाइन का एक्सराइज बनाएंगे यह चैप्टर नाइन है इस एम आर फिल इन दे ब्लैंक वित दा वर्व इस एम और आर तो यहां पर मुंबाई इस दा बिजने सेंटर आफ इंडिया इस तरह से यह लिखाएगा यहां पर रिषाइट दस फ्लोइंग संटेंस बाई प्री प्लैसिंग द अंडर लाइन वर्व वित करेक्ट वन्स तो यहां पर रिषाइट संटेंस करना है यह दुबारा से संटेंस लिखना है लेकिन देर इस की जगह पर जो चीज़े वर्व को गरेक्ट लिखना है यानि कि वर्व सही लिखना है देर इस मेनी एनिमल्स इंड़ ओ तो यहां पर देर आर मेनी एनिमल्स इंड़ ओ a dog are under the table a dog is under that table there is many puppies playing in the park लेकिन यहां पर इस को अटा के there are many puppies playing in the park उसी तरह से Mr. Khan is my English teacher I am going to play tennis everybody is studying for the test tomorrow someone is knocking at the door use is or are in the following sentences इस्तरह से यह सबनेगा